नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है aanworld news network में। तो दोस्तों, जैसा कि हमने आपको बताया था कि हमारा न्यूज़ चैनल आपको रोज़मर्रा की खबरें तो देगा ही, लेकिन साथ में हम आपका ध्यान उन समस्याओं की तरफ भी केंद्रित करेंगे जो सच में बहुत बड़ी समस्या है आने वाले दिनों में। तो चलिए आज एक ऐसे ही टॉपिक पर हम बात आपको बताते हैं ओजोन परत को लेकर। दोस्तों, अक्सर हम रोज़ सुनते रहते हैं ओजोन परत दिन ब दिन घट रही है, खराब हो रही है। खासकर गर्मियों में ओजोन शब्द ज़्यादा सुनने को मिलता है। उसका कारण भी है, लोगों का ध्यान ओजोन की तरफ जाता है क्योंकि गर्मी में हो रही ज़्यादा बीमारियां, हो रहे कई तरह के चर्म रोग, ओजोन परत का दिन ब दिन कम होने से पृथ्वी पर क्या होंगे भयानक नुकसान, आज हम आपको इसके विषय पर बताएंगे। सबसे पहले बात करेंगे कि ओजोन होता क्या है। ओजोन सूर्य से निकलने वाली सीधे पराबैंगनी यानी यूवी विकिरण को सोख लेती है, जो हमारे जीवन के लिए अच्छी नहीं होती। उसके बाद ही हम तक सूर्य का प्रकाश आता है। अगर ऐसा ना हो तो हानिकारक पराबैंगनी विकिरण यानी यूवी किरणें मनुष्य और जीवों को बीमार कर सकती हैं, उनके जीवन को खत्म कर सकती हैं। वायुमंडल की एक परत है जिसमें ओजोन गैस की सघनता अपेक्षाकृत अधिक होती है। ओजोन परत के कारण ही धरती पर जीवन संभव है। वहीं ओजोन की सुरक्षा और उसको याद रखने के लिए हर वर्ष ओजोन डे मनाया जाता है। पर क्या सच में आप सबका, हम सबका ध्यान इस तरफ है जो हर साल 16 सितंबर को पूरी दुनिया में मनाया जाता है, जिसे ओजोन दिवस कहते हैं। आज पूरी दुनिया में प्राकृतिक संतुलन बिगड़ने के कारण सर्दियों की तुलना में अधिक गर्मी होती है और सर्दियां अनियमित हो जाती हैं। हालांकि अभी गर्मी बढ़ने का एक कारण ओजोन में कमी का ही एक प्रमुख कारण माना जा रहा है। हम सभी को पता है कि पृथ्वी पर जीवन जीना और जीवन जीने के लिए पृथ्वी पर पनप पाना बहुत मुश्किल होता है। इसका विशेष रूप से ख्याल भी रखा जाता है। लेकिन इतनी मुश्किलों के बाद हमें मानव योनि का जीवन प्राप्त होता है, तब कहीं जाकर हम कहीं इंसान बनते हैं और हमें धरती का सुख भी प्राप्त होता है। लेकिन इंसान को कड़ी मेहनत और प्रकृति के फलस्वरूप मिली चीज़ों को आज मानव उसे खुद ही मिटाने पर लगा हुआ है और लगातार प्रकृति के कार्यों में हस्तक्षेप कर इंसान ने खुद को प्रकृति के सामने अपने आप को ला खड़ा किया है, जहां प्रकृति उसका विनाश कर सकती है। जंगलों वनों की कटाई कर असंतुलन पैदा किया जा रहा है। वहीं गाड़ियों ने हवा को प्रदूषित कर दिया है कि सांस लेना भी दुश्वार हो गया है। और तो और उस जल को भी इंसान ने नहीं बख्शा जिसकी वजह से धरती पर जीवन संचालित होता है। वहीं अगर हमने ओजोन परत को बचाने का प्रयास नहीं किया तो वो दिन दूर नहीं जब हम बड़े संकट में पड़ जाएंगे, ये पूरी दुनिया ढह जाएगी और वहीं आने वाले दिनों में और भी घातक बीमारियों का सामना करना पड़ेगा, जैसे कैंसर, हार्ट अटैक, मोतियाबिंद और अन्य प्रकार की बीमारियां। कहीं इनके कोरोना महामारी जैसे वर्धन ही आके खड़े ना हो जाए। इसलिए दोस्तों, ये वक्त है संभल जाने का, किसी एक के नहीं बल्कि सबका, गांव का नहीं तहसील का, राज्य का नहीं केंद्र सरकार का, किसी एक देश का नहीं सारे विश्व का। वहीं इससे बचने के लिए हमें धरती के आसपास मौजूद green house gases को बढ़ने से रोकना होगा। इसके लिए ये सोच बंद करनी होगी कि इसके लिए सरकार या संस्थान काम कर रहे हैं, ये ठीक नहीं। हमें अपनी जिम्मेदारी की तरह इसे भी लेना चाहिए। ग्रीनरी को बढ़ावा के साथ ही ऐसे साधन लेने चाहिए जो नेचर फ्रेंडली हो, ताकि वह ओजोन को, नेचर को नुकसान ना पहुंचा सके। आज के लिए फ़िलहाल इतना ही। हम जल्द लाएंगे इसका सेकंड पार्ट, जो आपको देश और विदेश लेवल पर सरकार क्या योजनाएं ला रही हैं, क्या काम कर रही हैं, हम इसके बारे में आपको बताएंगे। नमस्कार। अगर आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगे तो कृपया हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और अपनों के बीच शेयर जरूर करें। धन्यवाद।